देखकर रोता भी हसने लगे ऐसा कपिल शर्मा का कहना है वैसे कपिल शर्मा के घर आने वाली है बड़ी खुश्कबरी कामेडियन और अक्टर कपिल शर्मा क्या एक बार फिर से प्रता भरने वाले हैं उनके एक ट्विट ने प्रशन सकों के दिल में नई उमंग जगा दी है प्रशन सक ऐसे ही कयास लगा रहे हैं कपल शर्मा ने एक ट्विट कर लिखा था शुब समचार को इंग्लिश में क्या कहते हैं इसके इस ट्विट को री ट्विट करते हुए लेखक चेतन भगत ने बधाई दी चेतन भगत ने लिखा कॉंग्रेचुलेशन्ज हिंदी में क्या कहते हैं मुबारक हो आपको बहुत बहुत नहीं किया है की आखिर गुड नीउस क्या है लेकिन उनके फैंस ये कयास लगारे हैं कि शायद दूसरी बार पिता बनने वाले हैं अलावा कई फैंस ने कयास लगाते हुए कहा है कि या तो उनकी कोई नए फिल्म आने वाली है या फिर बेब सिरीज लॉंच होने वाली है कपल शर्मा और उनकी पतनी गिन्नी की फिलहाल एक साल की एक बेटी अनार्य है एक यूजर ने कपल शर्मा के मज़े लेते हुए एक यूजर ने वेब सिरीज लॉंच होने का कयास लगाते हुए लिखा है कि आप आखिर एक वेब सिरीज का एलान करने वाले हैं पिछले साल नुवंबर में कपल शर्मा के दुबारा पिता बनने की खबरे आई थी कहा जा रहा था कि गिन्नी चतरत दुबारा मा बनने वा है उन्होंने अपने जादतर वक्त खाने और वेटी अनारिया के साथ खेलने में गुजा रहा है कपल शर्मा ने कहा था सारा दिन बेबी के साथ खेलता रहता हूं और खाता रहता हूं बता दें कि फिलहाल कपल शर्मा अपने मश्यूर दे कपल शर्मा शो की होस्टिंग कर कॉमेडियन और एक्टर कपिल शर्मा की अगर वेब सीडिस आती है तो सच में वो धमाल और बवाल मचाएगी क्योंकि कपिल एक कॉमेडी सरकस से बहुत सारे लोगों को अपने साथ जोड लेते हैं तो फिल्म आने के बाद क्या होगा जरा सोचिए तो इस पर धेट सारे कमें कीजिए सुझाओ दीजिए देखते रहें अबेगर स्क्रिन और सब्सक्राइब कीजिए साथ ही वेल आइकन दबाईए